जय श्री कृष्णा दोस्तों, राधे राधे, मेरे चैनल learning with siya में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस कॉम्बिनेशन में आपको चार नंबर के ठाकुर जी के लिए बहुत ही प्यारी सी एक ड्रेस बनाना सिखाएँगे। ड्रेस देखने में जितनी खूबसूरत होगी, बनाने में उतनी ही आसान होगी। चलिए ड्रेस बनाना स्टार्ट करते हैं। चार नंबर के ठाकुर जी की ड्रेस बना रहे हैं, इसके लिए सात बाई सात इंची का ये डायामीटर कट किया है हमने। साथ ही हमने एक पट्टी ये लहरिया की, ये सिल्क है, इसकी पट्टी हमने ये कट की है, ये तीन इंची चौड़ी है और अड़तीस इंची लंबी है। दो पट्टी हमने सॉरी ये कट की है, तीन इंची चौड़ी और अड़तीस इंची लंबी। साथ ही हमने एक घेर के लिए एक पट्टी ये सुपर नेट कोटा डोरिया की कट की है। ये साढ़े तीन इंची चौड़ी है और लगभग ये फोर्टी फाइव इंची, पैंतालीस इंची ये लंबी है। तो अब इसमें से हमें ये ड्रेस बनानी है। तो इस ड्रेस को बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें इसका घेर तैयार करना है। तो घेर के लिए हमने ये पट्टी कट की है और इसमें हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ हमें प्लेट्स भरनी है। जैसे हमेशा घेर में आपको प्लेट्स भरना बताते हैं, उसी तरीके से ये प्लेट्स भर करके और ये घेर तैयार कर लेते हैं। इस घेर को हम इस कमर की गोलाई के साथ अटैच करेंगे। तो घेर हमें उतना ही भरना है जितनी हमारी ये कमर की गोलाई है। तो कमर की गोलाई को हम पहले नाप लेंगे, जितनी हमारी गोलाई आ रही है उतनी ही इंचेस में हमें ये प्लेट्स लगानी है। तो पहले प्लेट्स लगा लेते हैं। ये देखिए, ये हमारा घेर बन गया। इसमें हमने प्लेट्स डाली हैं। अब इसको हम ये डायामीटर के ऊपर सेट कर देंगे। यहाँ से लगाना शुरू करेंगे और यहाँ से लगाते हुए यहाँ तक लेकर आएँगे। पूरा हम यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये पूरा सेट कर देते हैं। हमने देखिए घेर फिट कर लिया, लेकिन एक गलती हमने की क्योंकि हम इसकी गोलाई कट करना भूल गए। लेकिन कोई बात नहीं, हम अब कट कर लेते हैं।
ये कमर की गोलाई हमने अब कट कर दी है। अब क्या करना है हमें, देखिए उल्टा करेंगे। उल्टा करने के बाद ये प्लेट सेट करके ये हम यहाँ पर एक सिलाई लगा देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक जो हमारा है उसको कट करके निकाल देंगे। ये देखिए इसको हमने कट कर लिया, ये बिल्कुल एक सा हमारा फिनिशिंग वाला हो गया। अब इसमें क्या करेंगे, हम गोटे की पाइपिंग लगाएँगे यहाँ से लेकर के यहाँ तक। ये घेर हमारा आधा बन चुका है। अब क्या करना है, ये हमने ब्लू लहरिया की पट्टी ली है। इस पट्टी को हम इस तरह यहाँ से पूरी सिलाई लगा देंगे और सिलाई लगाने के बाद इसमें हम प्लेट्स डाल करके एक फ्रिल पूरी तैयार करेंगे और इस फ्रिल को हम इसके चारों तरफ यहाँ से यहाँ तक लगाएंगे। ये पट्टी में सिलाई लगा ली। अब इसके बाद में इसमें प्लेट्स डालेंगे। इस तरीके से ये प्लेट्स डाल करके एक फ्रिल जैसी तैयार कर लेते हैं। ये फ्रिल बन करके तैयार हो गई। इस फ्रिल को हम इस छोर से लगाना शुरू करेंगे और इस तरीके से इस पाइपिंग के नीचे दबाते हुए पूरे राउंड में यहाँ से यहाँ तक ये फ्रिल को टक कर लेते हैं। ये देखिए बहुत प्यारा सा घेरा बना। अब इसको ये दोनों साइड से टिश्यू टेप से इसे लॉक कर लेंगे। इतना घेर बन गया। अब ये हमने देखिए तीन इंची चौड़ी और सात इंची लंबी ये दो पट्टी हमने कट की है एक ही। इन पट्टियों को हम क्या करेंगे, ऐसे डबल फोल्ड किया और डबल फोल्ड करने के बाद में ये यहाँ से पहले ऐसे ही कच्चा सिल लेते हैं। उसके बाद तीन साइड हम टिश्यू टेप लगाएंगे, यहाँ से, यहाँ से और यहाँ से।
ये दोनों पट्टियों को हमने ये टिश्यू टेप लगा लिया है। अब इसमें हम क्या करेंगे, प्लेट्स डालेंगे। ये हमने दो दो प्लेट, दो दो तीन तीन ये प्लेट्स डाल करके इस तरीके से पटका जैसा तैयार कर लेंगे। ये दोनों पीस हमने इस तरीके से तैयार कर लिए। अब क्या करना है, ये इस देखिए सेंटर में इस तरीके से निशान लगाएँगे और सेंटर में निशान लगाने के बाद इन दोनों पीस को इस तरीके से रखेंगे और रखने के बाद इनको सिलाई के ये घेर के साथ में अटैच कर देंगे। अब नेफा लगा लेते हैं। नेफे के लिए दो इंची चौड़ी हमने और भी पट्टी कट की है और इसको डबल करने के बाद में सिलाई लगा करके इसको पलट करके डोरी डाल करके नेफा लगा लेते हैं। ये देखिए, ये घेर हमारा बन गया। अब चोली बना लेते हैं, उसके बाद में इसका डेकोरेशन करेंगे। तो देखिए, चोली के लिए हमने दो इंची चौड़ा, बारह इंची लंबा ये फैब्रिक लिया है। इसको डबल करेंगे। डबल करने के बाद ये टिश्यू टेप से हम दोनों साइड से लॉक कर लेंगे, यहाँ से भी और यहाँ से भी। तो पीस करेंगे इसके और दो भी पीस करने के बाद ओवरलैप करेंगे। ओवरलैप करके यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। अब अब इसको हम यहाँ सेंटर में ये इस तरीके से इसको सेट कर देंगे और ये यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा देंगे और साथ ही यहाँ से पहले मोड़ लेंगे दोनों सिरों से। ये देखिए, ये हमारा घेर बन गया। अब इसका डेकोरेशन करते हैं। डेकोरेशन के लिए देखिए, हमने एक ही रेड कलर की बूटी ली है, इसको हम बीच में चिपका देंगे। एक छोटा सा स्टोन लिया है ब्लू कलर का, इसको इसके सेंटर में लगा देंगे। और साथ ही मैंने ये पीकॉक का जोड़ा लिया है, इसको हम दोनों साइड यहाँ पर लगा देंगे।
तो देखिए दोस्तों, कैसी लग रही है पोशाक? पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए राधे राधे। बूटी।